हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है अभिषेक और जैसा आपने टाइटल यहाँ पे देख लिया है कि कैसे हमें smartphones नहीं खरीदने हैं या फिर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो smartphone खरीदने से पहले हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि smartphone यार हमारी लाइफ में बहुत मैटर करता है। डेली लाइफ में काफ़ी सारे काम हम उसके ऊपर करते हैं और गलत smartphone लेने से हमारे काफ़ी सारे पैसे तो बर्बाद होंगे, लेकिन यार जो हमारा डेली काम है और जो एक्सपीरियंस है वो भी ख़राब होता है। तो काफ़ी कमाल का वीडियो है, डेली टॉपिक से हट के मैंने कुछ वीडियो यहाँ पे प्लान किया है। तो यार देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे smartphone brands के बारे में। तो देखो, smartphone brands अभी बहुत सारे हैं। ब्रांड्स यार एक के बाद एक के बाद एक, एक के बाद एक फ़ोन लॉन्च पे लॉन्च, लॉन्च पे लॉन्च किए जा रहे हैं। हर मंथ भाई हर एक ब्रांड की तरफ से दो दो या तीन तीन फ़ोन्स लॉन्च हो ही जाते हैं। Samsung थोड़ा कम करता है, लेकिन यार ये Realme, xiaomi के फ़ोन्स फ़ोन्स पे फ़ोन्स लॉन्च हुए जा रहे हैं यार। इवन जो फ़ोन खरीद लेते हैं उनको भी लगता है कि यार हमने गलत फ़ोन ले लिया है। तो कैसे आप सही फ़ोन ले सकते हो ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखो यार, अभी जो सबसे ज़्यादा ब्रांड्स हैं जो लॉन्च करते हैं फ़ोन्स वही Realme, xiaomi और Samsung रहते हैं। तो तीन ब्रांड्स यहाँ पे टॉप पे रहते हैं। अब यार सबसे पहली चीज़ जो आपको अवॉइड करनी है, किसी भी उस सीरीज़ का फ़ोन मत खरीदो जो जल्दी जल्दी लॉन्च होते हैं। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो भी मैं आपको बताऊंगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे Realme का भी फ़ोन लॉन्च हुआ, आज ही उन्होंने नार्जो 30 सीरीज़ लॉन्च की है, नार्जो 30 और नार्जो 30 5G I think. और इससे थोड़े टाइम पहले ही उन्होंने अभी नार्जो 30 प्रो लॉन्च किया था। उससे पहले भाई नार्जो 30A आया था। तो मतलब उस सीरीज़ के फ़ोन्स ना बार बार आते हैं, मतलब हर तीन चार महीने में आपको एक नया फ़ोन मिल जाएगा। देखो स्पेक्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, वही आगे पीछे चल रहा है अभी मिड रेंज के अंदर तो जितना भी स्पेक्स वगैरह हैं। लेकिन यार सबसे बड़ा नुकसान होता है आपके सॉफ्टवेयर के ऊपर। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, जस्ट आपने बाई किया xiaomi का Redmi Note 10 और अभी xiaomi ने इसका Note 10s लॉन्च कर दिया। फॉर एग्जांपल अभी xiaomi दो तीन महीने के अंदर ही Note 11 लॉन्च कर दे तो इस फोन का क्या हाल होगा, जस्ट इमेजिन करो। जो सॉफ्टवेयर अपडेट्स इस फोन के अंदर आ रहे हैं वो, और किस हद तक बग्स इस फोन के अंदर इंक्लूड किए जाएंगे, अच्छे से टेस्ट नहीं कर पाएगी कंपनी, क्योंकि जितने ज़्यादा मॉडल्स ब्रांड्स यहाँ पे लॉन्च करता रहेगा उतने ज़्यादा डिफिकल्टी होगी उनको सॉफ्टवेयर को ऑप्टिमाइज करने में, और उतने ज़्यादा बग्स आपको उस फोन में नोटिस होंगे और उतनी ज़्यादा बेकार आपका वो फोन आपको एक्सपीरियंस यहाँ पे देगा। फॉर एग्जांपल गाइस, ये xiaomi की Redmi Note 10 सीरीज है, ये साल में ऑलमोस्ट एक बार आती है, मतलब 10 महीने से पहले तो भाई इनका फोन कभी लॉन्च नहीं होने वाला है। अब इस सीरीज के अंदर आपको कमाल की स्पेसिफिकेशंस, कमाल के प्राइस पे, I don't think so कि इस फोन्स में कोई कमी है। xiaomi के MIUI को अगर हम यहाँ पे छोड़ देते हैं तो अब ये वाले जो फोन्स है यार, अगर आप ये फ़ोन बाय करोगे तो आपको ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि बेटर आपको सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिल पाएगा। एटलीस्ट एक साल से पहले तो फ़ोन नहीं आने वाले हैं। I know guys, इस फ़ोन्स के अंदर भी आपको ढेर सारे बग्स और प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं MIUI के अंदर, लेकिन स्टिल मैं आपको जस्ट एक समझाने के लिए बता रहा हूँ। Samsung का फॉर एग्जांपल ये ए सीरीज़ के फ़ोन हो गए, जैसे कि ये ए फिफ्टी टू है, तो ये साल में यार एक बार ही smartphone आता है तो ब्रांड अच्छी तरीके से उसको सॉफ्टवेयर अपडेट दे सकता है, उस पर ध्यान दे सकता है। तो ये एक चीज़ है, तो वही आपको ये देखना होगा। क्योंकि यार मैं जनरली आपको बताऊं तो Samsung की जो ए सीरीज़ के फ़ोन रहते हैं वो थोड़े एक्सपेंसिव रहते हैं, लेकिन यार उनके अंदर जो सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिलता है, जो एक्सपीरियंस मिलता है आपको, वो नेक्स्ट लेवल का मिलता है। अभी वो सारी चीज़ें भी बताऊंगा कि महंगे smartphone है लेकिन आपका बजट कम है तो आप कैसे बाय करेंगे, वो भी सब चीज़ें समझाऊंगा आपको। तो इसके अंदर सबसे बढ़िया smartphones मेरे हिसाब से रहते हैं xiaomi की नोट सीरीज़ के, samsung की ए सीरीज़ के। अब samsung की एम सीरीज़ के अंदर भी samsung ठीक ठाक फ़ोन्स लॉन्च करता है, मतलब बहुत ज़्यादा फ़ोन्स लॉन्च नहीं करता है। कुछ कुछ मॉडल्स होते हैं यार जिसमें एक दो स्पेक्स के चक्कर में हम फ़ोन ले लेते हैं और फिर बाद में उसका बेटर एक वर्जन निकल जाता है। जैसे आपको एग्जांपल देने के लिए समझाऊंगा, samsung ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया था अपना एम फोर्टी टू फाइव जी। काफ़ी लोगों ने देखा भाई सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर है, उस फोन पर अटैक किया और ले लिया भाई उस फोन को। लेकिन उस फोन के अंदर सबसे बड़ी कमी क्या थी, उसके फ़ोन का Display, जो कि भाई एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आता है। अभी आपको भी पता है कि samsung कुछ टाइम बाद ही उसका एक बेटर वर्जन लॉन्च कर देगा और फिर आपको लगेगा कि यार मैंने एक बेकार smartphone ले लिया है, तो वो एक चीज़ है। अभी फॉर एग्जांपल जस्ट आपने अभी बाय किया यहाँ पे samsung ए फिफ्टी टू, लेकिन अभी जो ए फिफ्टी थ्री आएगा वो नेक्स्ट ईयर आएगा, तो अभी बहुत टाइम है। और जो स्पेसिफिकेशंस फ़ोन के अभी ऑफर कर रहा है, सिर्फ प्रोसेसर को अगर हम छोड़ दें तो काफ़ी एक्सीलेंट फ़ोन है और आपको ऐसा एक साल तक तो नहीं लगेगा एटलीस्ट कि आपने बेकार smartphone लिया है। और उस फ़ोन के अंदर भी मतलब तीन साल के आपको ओ एस अपडेट्स देखने के लिए मिलेंगे, मतलब एंड्रॉइड 14 तक वो फ़ोन चलने वाला है। प्लस उसके अंदर जो सिक्योरिटी पैचेस वगैरह हैं वो भी ऑन टाइम आएंगे और samsung अपने फ्लैगशिप सीरीज़ के फीचर्स भी उसके अंदर डालता है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद दूसरी सबसे बड़ी चीज़ है, क्योंकि अभी 5G आने वाला है, काफ़ी लोगों के दिमाग में रहता है कि भाई 5G लेना है, 5G फ़ोन हम ले लेते हैं क्योंकि हमें दो तीन चार साल के लिए फ़ोन यूज़ करना है, तो अगर हम आज 5G फ़ोन ले लेंगे तो हमें शायद दूसरा फ़ोन यहाँ पर बाय नहीं करना पड़ेगा। आप बहुत अच्छे तरीके से सोच रहे हो और डेफिनेटली आप अपना पैसा बचाने के लिए सोचते हो, लेकिन ब्रांड्स वैसा नहीं सोचते हैं भाई। ब्रांड्स को जस्ट प्रॉफिट्स निकालने हैं, उनको जस्ट आपको किसी भी तरीके से उस फ़ोन को सेल कर देना है एक हाइप क्रिएट करके मार्केट के अंदर। फॉर एग्जांपल 5G phones के नाम पे यहाँ पे टेबल पे मेरे पास बहुत सारे फ़ोन्स रखे हैं, जैसे कि ये वन प्लस का अभी अभी नया फ़ोन लॉन्च हुआ है नॉर्ड सी ई फाइव जी, नाम में 5G डाला हुआ है लेकिन फ़ोन कितने बैंड सपोर्ट करता है सिर्फ एक, कि जब इंडिया में 5G आएगा कौन से बैंड पे आएगा अभी कुछ पता नहीं है। तो जितने ज़्यादा बैंड्स होंगे तो आपके लिए यार उतनी ज़्यादा यहाँ पे पीस ऑफ माइंड रहेगा कि यार हाँ इसमें से एक ना एक बैंड पे तो सपोर्ट कर ही जाएगा। तो इसके अंदर जब एक ही 5G का बैंड दिया गया है तो ये किस नाम का 5G रहेगा भाई, तो ये एक चीज़ है। बाकी xiaomi का खुद के ही मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ जस्ट कि ये मी टेन टी मेरे पास smartphone है, इसके अंदर 10 से 11 5G के बैंड हैं और ये मेरा प्राइमरी smartphone है। जब मैं टेस्ट करता हूँ फ़ोन्स और जब मैं टेस्ट करने के लिए नहीं होता है तो वापस इसी फ़ोन पे मैं चले जाता हूँ। अब ये xiaomi का लेटेस्ट लॉन्च यहाँ पे किया गया है Mi 11X। अब इसके अंदर Mi 10T से कम 5G बैंड देखने के लिए मिलते हैं। तो वो एक चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है कि यार 5G जस्ट एक 5G देख के फ़ोन नहीं ले लेना है, और 5G के नाम पे कभी भी जो स्पेसिफिकेशंस आपको फ़ोन के अंदर मिल रही है लाइक प्रोसेसर, Display, कि ऐसा नहीं कि प्रोसेसर आपको कमजोर दे दिया, बहुत ही पुराना प्रोसेसर, या फिर Display आपको एच डी दे दिया, तो वो सब चीज़ें आपको कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करनी है 5G के चक्कर में। फॉर एग्जाम्पल जस्ट यहाँ पर Redmi Note 10 सीरीज आई है, काफ़ी ज़्यादा कमाल के फ़ोन्स है, सिर्फ इस फ़ोन में आपको 5G देखने के लिए नहीं मिलता है और mi से आपको काम चलाना पड़ेगा। तो 5G ना होने से यार ये फ़ोन बेकार नहीं हो जाते हैं, क्योंकि इंडिया में आपको पता है भाई इंडिया की क्या सिचुएशन है। अभी 5G आने में बहुत टाइम लगने वाला है। मेरे को पर्सनली नहीं लगता है कि यार डेढ़ से दो साल से पहले हम यहाँ पे इंडिया में 5G यूज़ कर पाएंगे, और तब तक तो भाई आप ये फ़ोन वैसे भी चेंज कर ही लोगे। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए फ़ोन यूज़ करना चाहते हो तो भाई ये दो चीज़ें तो डेफिनेटली अपने याद रखना और यही देख के फ़ोन लेना। यार अभी मैं वीडियो एडिट ही कर रहा था और तभी मेरे को याद आया कि सबसे बड़ा पॉइंट तो बताना ही भूल गया कि पहली सेल में आपको कभी भी फ़ोन बाय नहीं करना है। तो ब्रांड्स का क्या रहता है यार, एक एम्बार्गो होता है कि उस डेट से या फिर उस टाइम से पहले आप कोई भी यूट्यूबर वीडियो पोस्ट नहीं करेगा। आप जनरली देखते हो कि सारे यूट्यूबर एक ही टाइम या फिर जब फ़ोन लॉन्च हो जाता है, जैसी प्राइस आती है, सारे यूट्यूबर एक साथ वीडियो पोस्ट कर देते हैं। तो वो एम्बार्गो टाइम होता है जब आप उससे पहले वीडियो नहीं डाल सकते, उसके बाद ही डाल सकते हो। तो वो फॉलो करना पड़ता है यूट्यूबर्स। अब एम्बार्गो में भी काफ़ी सारी कंडीशन होती है कि फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो ही आप शेयर कर सकते हो एम्बार्गो डेट पे, या फिर आप रिव्यू कर सकते हो। तो अलग-अलग तरीके की चीज़ें होती हैं कि आप पूरा रिव्यू नहीं दे सकते हो या फिर कंपैरिजन नहीं कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको पता नहीं चलती हैं। बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो आपको डायरेक्टली बता देते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो सिर्फ आपको फर्स्ट इंप्रेशन में सिर्फ तारीफ तारीफ कर देते हैं या फिर बॉक्स खोल के दिखा देते हैं, वो आप जानते हो। तो ये सारी चीज़ों को भी कंसिडर करना भाई कि फर्स्ट इंप्रेशन देख के फ़ोन बाय मत कर लो या फिर पहली सेल में फ़ोन बाय मत करो, क्योंकि जब एक्चुअल रिव्यू आता है वो मोस्ट ऑफ द टाइम एक महीना लेता है। मैं भी अपने चैनल पे जनरली एक महीने से पहले कभी भी फ़ोन को रिव्यू नहीं करता हूँ जल्दीबाजी में। तो डेफिनेटली भाई वेट करो, पहले रिव्यूज़ देखो कैसा वो फ़ोन है तभी उस फ़ोन को लो। ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी फ़ोन ले लो और उसके बाद फिर आपको फ़ोन बेचना पड़े। तो ये सबसे ज़्यादा मेजर पॉइंट है। तीसरी सबसे बड़ी चीज़ है यार सॉफ्टवेयर अपडेट्स। बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं और प्रॉमिस करते हैं कि हम अपने फ़ोन में एक अपडेट देंगे, दो अपडेट देंगे, इतने सिक्योरिटी पैचेस देंगे, लेकिन वो बाद में भाई गायब। सबसे बड़ा एग्जांपल था Asus का Zenfone Max Pro M1 का, <laughs> मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स को पता होगा उसके बारे में। उसमें प्रॉमिस किया गया था दो अपडेट्स के लिए, लेकिन उसमें सिर्फ एक अपडेट मिला, वो भी बहुत ज़्यादा बगी और बहुत ज़्यादा डिलेड। प्रॉमिस बहुत सारे ब्रांड्स कर देते हैं, लेकिन कुछ कुछ ब्रांड्स ही होते हैं जैसे कि samsung, जो कि टाइम पे आपको टाइम से सारे अपडेट्स डिलीवर कर पाते हैं प्रॉमिस के ऊपर। और कुछ कुछ ब्रांड्स हैं जैसे कि नोकिया, मोटोरोला, ये भी काफ़ी अच्छे ट्रैक रिकॉर्ड के साथ आते हैं अपडेट्स के मामले में। तो अपडेट्स भाई क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जब आपका फ़ोन पुराना भी हो जाएगा तो भाई ठीक से वो चल पाएगा। और कम बग्स अगर वाले अपडेट्स हों, जैसे कि अभी xiaomi के फ़ोन्स के अंदर सबसे ज़्यादा बग्स हमें देखने के लिए मिलते हैं MIUI के अंदर। तो यार यही चीज़ आपको देखनी है अगर आप लॉन्ग टाइम तक फ़ोन यूज़ करने वाले हो, लाइक तीन साल चार साल, तो मैं ये बोलूँगा कि यार वही ब्रांड का फ़ोन लो जो कि लॉन्ग टाइम आपको अपडेट देने वाला है, जैसे कि samsung और एप्पल। अभी samsung की जो ए सीरीज़ के फ़ोन्स होते हैं ना, इसके अंदर यार जनरली आपको तीन साल के अपडेट्स देखने के लिए मिल रहे हैं और चार साल के आई थिंक सिक्योरिटी पैचेस वगैरह मिल रहे हैं। जो samsung के यार फ़ोन्स होते हैं ना, उसमें अपडेट्स काफ़ी सही आते हैं और इवन काफ़ी सारे जो फीचर्स उनके फ्लैगशिप फ़ोन्स में होते हैं एस सीरीज़ में, वो वाले फीचर्स भी जो वन you आई के अपडेट्स के साथ samsung यहाँ पे डाल देता है।
और बहुत सारे जो बग्स वगैरह होते हैं जो बाकी स्मार्टफोन्स में आपको मिलते हैं वो samsung में बहुत ही कम देखने के लिए मिलते हैं आपको। और samsung जनरली यार आपको नॉक सिक्योरिटी वगैरह भी प्रोवाइड कर रहा है काफ़ी सारे एम सीरीज ए सीरीज के फ़ोन्स में, तो वो भी एक पीस ऑफ माइंड आपको रहता है। और आईफोन्स का तो यार आपको पता ही है कि चार से पाँच छः साल और उसमें अभी भी अपडेट आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये एक चीज़ है यार आप देख सकते हो अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए फ़ोन यूज़ करने वाले हो। लेकिन हाँ, अगर आपको एक डेढ़ साल के लिए फ़ोन यूज़ करना है तो ये इतना ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती, क्योंकि वैसे भी आप अपना फ़ोन को बदल लोगे। अब आ जाते हैं यार सबसे बड़ी चीज़ के ऊपर जो सबसे ज़्यादा मेन पॉइंट होता है किसी भी smartphone का, वो होती है भाई उसकी Display. क्योंकि यार एटी टू नाइंटी परसेंट जो आप इंटरेक्ट करते हो अपने smartphone के ऊपर वो Display के थ्रू करते हो, और Display क्वालिटी होना काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यार आज की डेट में अगर आप फोन बाय कर रहे हो, अगर वो नौ दस हज़ार से ऊपर का फोन है तो उसमें फुल एच डी प्लस Display तो होना ही होना चाहिए। अब स्क्रीन के ऊपर प्रोटेक्शन कौन सी हो, चाहे वो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री हो, फाइव हो या फिर भाई हो ही ना, उससे मैटर नहीं करता है, क्योंकि हम जितने भी लोग हैं भाई अपने smartphone पे कभी भी रिस्क नहीं लेते हैं और स्क्रीन गार्ड या टेम्पर्ड ग्लास अपने फ़ोन पे यूज़ करते ही करते हैं। हम इंडियंस भाई एक बार को हेलमेट नहीं लगाएंगे लेकिन फ़ोन पे स्क्रीन गार्ड ज़रूर लगाते हैं। अब यार हाई refresh rate की बात करते हैं। हाई refresh rate देखो यार अच्छी चीज़ है और फ़ोन स्मूथ लगता है, यूज़र इंटरफेस में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से काम करता है। लेकिन यार अगर उस फ़ोन के अंदर हाई refresh rate है और उसके साथ आपको कॉम्प्रोमाइजेज देखने के लिए मिल रहे हैं, जैसे कि green tint, pink tint, screen flickering का इशू। स्क्रीन Flickering क्या होता है यार, ऐसे ऐसे लाइट जो है ना ऐसे ऐसे होती है और वो आपकी आंखों को नुकसान पहुंचा सकती है। अगर ये हाई refresh rate वाले डिस्प्लेज में एक बार को मिल रहा है तो भाई उस फ़ोन को मैं बोलूँगा अवॉइड करो। जैसे कि samsung ने अभी जस्ट अभी एक फ़ोन लॉन्च किया एम थर्टी टू, उसके अंदर ये इशू आपको देखने के लिए मिल रहा है Display में नाइन्टी हर्ट्ज़ के साथ में, जबकि इनका जो ए फिफ्टी टू है उसके अंदर ऐसा कोई इशू नहीं है नाइन्टी हर्ट्ज़ के साथ में। अभी एक मैं एग्जांपल देना चाहूँगा, जैसे कि iqoo के यहाँ पे फ़ोन्स हैं, इनके अंदर ग्रीन टिंट और पिंक टिंट वाला इशू देखने के लिए मिल रहा है कुछ ब्राइटनेस के ऊपर, तो वो बहुत बड़ा इशू नहीं है, लाइक एमोलेड Display के अंदर आपको जनरली मिल जाता है। लेकिन हाँ, आप अगर वो उससे अनॉय होते हो तो भाई ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। और एक चीज़ आप देख सकते हो कि ब्राइटनेस कितनी है Display की, लाइक आप आउटडोर में काम करते हो, लाइक अगर आप डिलीवरी वगैरह का काम करते हो या कुछ भी ऐसा काम करते हो जहाँ फ़ोन आपको बाहर ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है, बाइक पे यूज़ करना पड़ता है, तो उस कंडीशन में आपकी फ़ोन की जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा होना डेफिनेटली भाई मैटर करती है। और लोएस्ट ब्राइटनेस भी चेक कर लो यार, अगर आप रात को ज़्यादा फ़ोन यूज़ करते हो तो जो लो ब्राइटनेस होती है फ़ोन की वो आपकी हेल्प करेगी, आंखों में ज़्यादा जोर नहीं पड़ेगा। अब काफ़ी ज़्यादा लोग है ना भाई लॉन्च इवेंट देखते हैं और ब्रांड क्लेम करता है भाई छः लाख, सात लाख, चार लाख, तीन लाख एंटूटू के स्कोर्स, और उसको देख के भाई हम सोचते हैं कि हाँ भाई इस फ़ोन के अंदर तो बेस्ट परफॉर्मेंस हमें देखने के लिए मिल रही है और प्रोसेसर भाई हमारा बहुत तगड़ा काम करेगा और यही फ़ोन हमें चाहिए और इसी में भाई पबजी हम खेलेंगे, इसी के अंदर हमारे दस दस चिकन डिनर दिन में हो जाएंगे। लेकिन भाई ये भी पूरा सच नहीं है। अभी जस्ट एग्जांपल के लिए आपको बताता हूँ, आपने न्यूज़ पढ़ी होगी Huawei, OnePlus, even I think Xiaomi, ये Benchmark चीटिंग्स के अंदर पकड़े गए थे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी इसके ऊपर। तो हाँ, ये Benchmark जो है ना वो रियल लाइफ को यार रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। काफ़ी सारे फ़ोन्स ऐसे हैं जो बेंचमार्क रन करते time like AnTuTu Geekbench के अंदर जो स्क्रीन की ब्राइटनेस है वो डाउन कर लेते हैं और आपको एक स्कोर देते हैं सात लाख, आठ लाख का। फॉर एग्जांपल यहाँ पे iQOO seven and seven legend है, ये सात लाख या आठ लाख का यहाँ पे स्कोर देता है, लेकिन इनकी जो ब्राइटनेस है भाई वो ऑलमोस्ट फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट तक यहाँ पे ड्रॉप कर जाती है, लाइक तीस परसेंट का ड्रॉप हमें ईजिली देखने के लिए मिल जाता है। तो वो एक चीज़ भी आपको कंसिडर करनी है कि वहाँ पे स्कोर करने के लिए इनकी जो स्क्रीन ब्राइटनेस को उसको कम कर लिया जाता है। वन प्लस के फ़ोन्स में मैंने ये देखा है, इवन xiaomi में भी आजकल होने लग रहा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है भाई कि स्कोर स्कोर से सब कुछ मैटर नहीं करता है, रियल लाइफ में कैसा फ़ोन काम कर रहा है, कैसा सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन, कैसे अपडेट्स उसमें आएंगे, ये चीज़ देख के फ़ोन लेनी है। तो सिर्फ एन टू टू स्कोर या फिर वो नंबर्स देख के फ़ोन मत ले लिया करो जो कंपेयर कर देते हैं ब्रांड्स। उसके बाद आ जाती है यार प्रोसेसर की बात। अब यहाँ पे यार सबसे बड़ी चीज़ आती है, लाइक यहाँ पे आपके पास काफ़ी चॉइसेस हैं। अभी जो मेन है, एक तो Mediatek आपके पास है जो हीलियो वाले चिपसेट्स यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर रहा है, Snapdragon है भाई, और यहाँ पे Exynos आपको मिल जाता है Samsung का। देखो यार जो Mediatek की सबसे पहले हम यहाँ पे बात करें, अब यार जो Mediatek है वो आपके लिए एकदम बेस्ट चॉइस तो नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप पंद्रह हज़ार से नीचे का smartphone ले रहे हो तो काफ़ी कुछ जो प्रोसेसर उनके आते हैं वो ठीक आपको परफॉर्मेंस वहाँ पे दे देते हैं। लेकिन यार वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। लाइक एक तो Mediatek के जो प्रोसेसर्स होते हैं वो हीट ज़्यादा करते हैं, दो से तीन डिग्री का मैंने यहाँ पे नोटिस किया है अपने बैटरी ड्रेन टेस्ट या फिर मेरी टेस्टिंग के अंदर, और भाई वो हीट करते हैं Snapdragon वाले प्रोसेसर से ज़्यादा। इवन जो उनका सीपीयू टेम्परेचर होता है वो राइज रहता है ऑलमोस्ट चालीस पैंतालीस डिग्री के ऊपर ही रहता है भाई ऑल द टाइम. इवन जो Snapdragon के प्रोसेसर होते हैं वो आपको पाँच से दस डिग्री ठंडे मिल जाएंगे सीपीयू टेम्परेचर के अंदर। अब यार इनके अंदर जो कैमरा प्रोसेसिंग होती है, इमेज प्रोसेसिंग जो होती है, आईएसपी जो दी गई होती है वो भी कमज़ोर होती है एज कंपेयर टू Snapdragon के प्रोसेसर्स। इवन जो Mediatek के प्रोसेसर्स होते हैं उसके अंदर जो जीपीयू आपको देखने के लिए मिलता है माली का, वो भी एड्रेनो के जीपीयू यानी कि जो Snapdragon वाले प्रोसेसर्स होते हैं उनसे वीकर आपको देखने के लिए मिलता है। तो जो गेमिंग परफॉर्मेंस आपको Snapdragon प्रोवाइड करता है वो आपको Mediatek में उतने कमाल की देखने के लिए नहीं मिलती है, एक्सेप्ट कुछ कुछ प्रोसेसर जैसे कि Mediatek का Helio G90T में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिल गई थी, लेकिन हाँ वहाँ पे Heating issues वगैरह भी देखने के लिए आपको ज़्यादा देखने के लिए मिल जाते हैं। ऑलमोस्ट ईजिली फिफ्टी डिग्री टच कर जाते हैं Mediatek के प्रोसेसर्स, काफ़ी सारे फ़ोन्स के अंदर मैंने ये देखा है। अब उसके बाद जो Mediatek के प्रोसेसर्स होते हैं ना वो बैटरी भी ज़्यादा यहाँ पे ड्रेन करते हैं as compare to Snapdragon. Almost चार से पाँच परसेंट का आपको डिफरेंस देखने के लिए मिल सकता है। और अगर आप बहुत हैवी यूज़ करोगे फ़ोन को तो बहुत जल्दी स्क्रीन की ब्राइटनेस यहाँ पे गिराते हुए चलते हैं और काफ़ी सारी जो परफॉर्मेंस है वो थ्रॉटल भी जल्दी करती है एज कंपेयर टू Snapdragon वाले प्रोसेसर से। अब सबसे बड़ा जो एडवांटेज Snapdragon के पास रहता है वो ये कि गेम्स के अंदर जो सेटिंग्स आपको मिलती हैं वो काफ़ी सही मिल जाती है। फॉर एग्जांपल मैं एकदम बेसिक प्रोसेसर की बात बताऊं तो Snapdragon का सेवन ट्वेंटी जी है, उसमें आप स्मूथ अल्ट्रा पे पबजी चला सकते हो या फिर एच डी में हाई पे चला सकते हो। एच डी में मतलब थर्टी एफ पी एस, स्मूथ पे आपको फोर्टी एफ पी एस मिल जाएगा। अब सेम प्रोसेसर लाइक Mediatek का सेवन हंड्रेड या फिर एट हंड्रेड यू आप यहाँ पे देखें Mediatek का हीलियो वाला, तो उसके अंदर आपको सिर्फ भाई स्मूथ पे मीडियम ग्राफिक्स यानी कि बीस एफ पी एस पे आप गेम चला सकते हो। कॉल ऑफ ड्यूटी में भी हाई सेटिंग्स नहीं है, पबजी में भी नहीं है। तो वो कहने के लिए प्रोसेसर पावरफुल दिखाई देते हैं कि भाई बहुत तगड़ा है, इसको कंपटीशन दे रहा है, लेकिन भाई एक्चुअल में जो सेटिंग्स ही अवेलेबल नहीं है उसके ऊपर। फॉर एग्जांपल अभी आईपैड यहाँ पे आया था, एम वन वाला, बहुत लोगों ने बोला बहुत कमाल का है। यस, वो बहुत कमाल का है। उसके अंदर एक एम वन चिपसेट दिया गया है एप्पल का, जो कि बहुत पावरफुल है, जो कि मेरे इस मैकबुक एम वन में भी है। मेरे पास ये मैकबुक एयर एम वन है। तो भाई उसकी जो पावर है वो पूरी मैं यहाँ पे यूज़ कर पाऊंगा, क्योंकि इसमें फाइनल कट प्रो वगैरह वाले सॉफ्टवेयर दिए गए हैं जो वीडियो एडिटिंग में यहाँ पे मैं काम में ले सकता हूँ। लेकिन भाई आईपैड के अंदर वो फाइनल कट प्रो चलता ही नहीं है, तो उसकी जो पूरी पावर है एम वन चिपसेट की वो पबजी खेलने में थोड़ी लगा पाऊंगा। पबजी तो भाई एप्पल का जो आईफोन सेवन प्लस में ए टेन जो बायोनिक चिपसेट दिया गया था, जो मेरे आई थिंक आईपैड के अंदर है, वो भी बहुत कमाल की परफॉर्मेंस यहाँ पे दे देता है। तो वो एक चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है। लाइक पावर आपको मिल जाती है और अगर आप उसको यूज़ ही नहीं कर पाओगे तो भाई उस पावर का क्या काम। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना ही मैं भूल गया। देखो यार, मैं xiaomi का ये मी टेन टी यूज़ करता हूँ। इस फ़ोन के अंदर बहुत सारी कमियाँ हैं, लेकिन मेरे यूजेस में ये फ़ोन काफ़ी सही लगता है। देखो, एक तो सबसे ज़्यादा मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहता है मेटल का फ्रेम, तो इसके अंदर मेटल का फ्रेम है। ये फ़ोन काफ़ी बड़ा है जो कि मेरे को पसंद नहीं है, फिर भी मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इस फ़ोन के अंदर एक तो भाई जो प्रोसेसर है वो Snapdragon 865 मिलता है, इसीलिए मैंने फ़ोन को बाय किया था। एंड इसके अंदर एक तो I P S L C D display हमें देखने के लिए मिलती है, जो कि भाई आप बोलोगे कि तैंतीस हज़ार रुपये के फ़ोन में Display वाला फ़ोन कौन लेता है। आपको बहुत बढ़िया गोल्डन टिप मैं दे रहा हूँ। अगर आपके पास कोई पुराना smartphone है, लाइक कोई भी smartphone हो गया जो चौदह पंद्रह हज़ार में आपने लिया था और आप नया फ़ोन लेने वाले हो एक और मिड रेंज फ़ोन, तो आपको सजेस्ट करूंगा कि उस फ़ोन को एक्सचेंज में डालो। जैसे कि ये फ़ोन है तो बताता हूँ कैसे लिया मैंने। अब बीस हज़ार में आपको कोई मिड रेंज फ़ोन मिल रहा है तो भाई जनरली आपको पता है कि वैसी परफॉर्मेंस मिलेगी आपको लॉन्ग टर्म में, उतना मज़ा नहीं आएगा ना सॉफ्टवेयर अपडेट्स आएंगे। तो फ्लिपकार्ट ने नौ हज़ार रुपये मेरे को उस फ़ोन की वैल्यू दी थी ऑलमोस्ट दस महीने के आसपास यूज़ करने के बाद, और पाँच हज़ार एडिशनल इस पर था, तो चौदह हज़ार रुपये ऑफ हुआ था टोटल उस फ़ोन का मेरे को मिल गया था वैल्यू। और ये उन्नीस हज़ार में मेरे को पड़ा था, तो तैंतीस हज़ार में मैंने फ़ोन नहीं लिया था। टेक्निकली बोल सकते हो तैंतीस हज़ार है, लेकिन मैंने पूरा फ़ोन पे नहीं किया, मैंने उस फ़ोन से एक्सचेंज करके इस फ़ोन को बाय किया था। तो आप भी ऐसा कर सकते हो अगर आपका बजट ऐसा अलाउ करता है, क्योंकि यार एक मिड रेंज फ़ोन से है ना फ्लैगशिप फ़ोन आपको एक्सपीरियंस डेफिनेटली बेटर देगा। अब मैं ये फ़ोन चला रहा हूँ, हमारे राकेश भाई हैं ज्ञान थेरेपी चैनल से, वो आज भी Samsung का नोट टेन प्लस चलाते हैं। क्या उनके पास भाई लेटेस्ट फ़ोन नहीं है ट्वेंटी वन या फिर आईफोन ट्वेल्व प्रो मैक्स को प्राइमरी फ़ोन की तरह यूज़ नहीं कर सकते? वो आज भी नोट टेन प्लस चलाते हैं क्योंकि उनका काम यार उस फ़ोन से हो जाता है। तो मैं प्रेफर करता हूँ पर्सनली जो दस पंद्रह हज़ार के फ़ोन ना लेके तीस हज़ार का फ़ोन लेना और उसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ करना। तो आप भी ऐसा कर सकते हो अगर आपका बजट अलाउ करता है, आ, नहीं भी करता है तो आप ई एम आई पे ले सकते हो। देखो मैं पर्सनली प्रमोट नहीं करता हूँ ई एम आई पे फ़ोन को लेना, लेकिन हाँ अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कर रहे हो तो आपको डेफिनेटली वो बेनिफिट देने वाला है, तो ऐसा आप कर सकते हो। लाइक मैंने भी आईफोन का मेरा बजट नहीं था तो मैंने आईफोन एस ई टू लिया था, छोटी Display थी लेकिन मेरे को उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता था, मैं अपना दूसरा फ़ोन यूज़ कर लेता था मीडिया के लिए, लेकिन जो मेरा INSTAGRAM वगैरह है वो सारी चीज़ें मैं उससे यूज़ कर लेता था। तो ऐसे आप कर सकते हो। उसके बाद आ जाते हैं हम यार यहाँ पे एंड्रॉयड और आईओएस के ऊपर। अब एंड्रॉयड कहाँ पे बढ़िया होता है और आईओएस कहाँ पे बढ़िया होता है। आप यूट्यूबर हो, कंटेंट क्रिएटर हो, इंस्टाग्रामर, टिकटॉकर, कुछ भी हो भाई, अगर आपका सोशल मीडिया से रिलेटेड काम है, कंटेंट आपको बनाना होता है, तो भाई मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एंड्रॉयड फ़ोन से भाई दूर रहो। देखो आपका बजट टाइट है तो डेफिनेटली आपको एंड्रॉयड फ़ोन लेना चाहिए। इवन मैंने जो अपना चैनल स्टार्ट किया था वो भी एंड्रॉयड smartphone से ही किया था। Redmi K20 Pro से मैंने 300 से ज़्यादा वीडियोज़ यहाँ पे अपने चैनल पे बनाई हैं। लेकिन अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो भाई डेफिनेटली आपको आईफोन एक बेटर चॉइस देखने के लिए मिलेगी। लाइक मैं TWITTER यूज़ करता हूँ और जब भी मैं TWITTER के ऐप के अंदर उसका जो इंटीग्रेटेड कैमरा होता है जब वो यूज़ करता हूँ तो इमेजेस वहाँ से बेटर क्लिक होती हैं as compare to Android phones. आपने देखा होगा यार, जब भी आप व्हाट्सएप के अंदर जाते हो, व्हाट्सएप का जो इनबिल्ट कैमरा वाला जो फीचर होता है उससे आप इमेजेस क्लिक करके देखना एंड्रॉइड फ़ोन में जो क्वालिटी होगी ना भाई वो डेफिनेटली डाउन आएगी आपकी वहाँ पे व्हाट्सएप पे फोटो सेंड करने पे। जब आप फ़ोन के मेन कैमरे से फोटो खींचोगे तो अलग क्वालिटी आएगी। लेकिन आईफोन्स के अंदर ऐसा नहीं होता है यार, क्योंकि आईफोन्स कम बनते हैं और सारे जो डेवलपर्स होते हैं वो आईफोन्स के लिए ऐप को डेवलप कर पाते हैं, क्योंकि यार कम मॉडल्स हैं तो कम मॉडल्स के साथ ऑप्टिमाइजेशन बहुत आसानी रहता है। अब एंड्रॉइड्स के ऊपर इतने सारे ब्रांड्स, इतने सारे मॉडल, हर दो महीने में नया मॉडल आ जाता है, तो भाई ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है डेवलपर्स के लिए हर फोन के साथ ऑप्टिमाइज करना। तो वो एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो इसीलिए INSTAGRAM, TWITTER, ये सोशल मीडिया वाली एप्लीकेशंस या फिर यूट्यूब वगैरह बहुत कमाल का काम करता है भाई आईओएस के ऊपर, और मैं भी प्रेफर करता हूँ। इवन आपने देखा होगा बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर आईफोन ही इसीलिए प्रेफर करते हैं और सेलिब्रिटीज़ के पास भी आईफोन आपको इसीलिए देखने के लिए मिलता है। और इवन आईफोन्स के ऊपर या फिर आईपैड के ऊपर आपको लुमा फ्यूजन जैसे सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं जहाँ पे काफ़ी कमाल की आप एडिटिंग कर सकते हो, जो कि एंड्रॉइड पे आपको देखने के लिए नहीं मिलता है। एंड्रॉइड पे काफ़ी कम एडिटर्स है like KineMaster, power director जैसे, जिनमें आप वीडियोज़ वगैरह एडिट कर सकते हो। सो गाइज ये कुछ मेजर पॉइंट्स थे यार, लेकिन हाँ डेफिनेटली अगर फ्यूचर में मेरे को कुछ और पॉइंट्स देखने के लिए मिलेंगे तो मैं इसका पार्ट टू भी लेके आऊँगा। ये एक सीरीज मैं अपने चैनल पर स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें आपको बहुत सारी कमाल की वीडियोस देखने के लिए मिलेंगी। तो अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद आती है, अगर आपको लगता है ये वीडियो इंफॉर्मेटिव था तो वीडियो को तभी लाइक करना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि इससे भी ज़्यादा कमाल की वीडियोस अभी चैनल पे आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। सो गाइज अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।